नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। देखिए, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है आज हम डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन जो है आपके आने वाले एग्जाम्स में जो है डेफिनेटली हेल्प करेगा, जैसे कि पहले भी जो है वो करता रहा है। तो जितने भी क्वेश्चन है सारे के सारे क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और कौन से महीने के क्वेश्चन है तो अगस्त अगस्त 2023 के जो है ये इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के जो है वो क्वेश्चन है, ये भी आपने ध्यान रखना है। तो हम क्वेश्चन नंबर वन से जो है अभी डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। इससे पहले के जितने भी मंथ रह चुके हैं उन सभी के जो है हमने करंट अफेयर्स डिस्कस कर लिए हैं। तो ये डेफिनेटली कोई भी अगर नया कमीशन बनता है उसमें करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वहाँ पर आपको हेल्प मिलेगी। पब्लिक सर्विस कमीशन के जो exam है वहाँ पर तो हेल्प मिलेगी ही मिलेगी इनसे, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पैटर्न को देखकर ही जो है हम डिस्कस कर रहे हैं। जैसे प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं आगे क्वेश्चन, वैसे ही क्वेश्चन हम यहाँ पर भी डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी जो है अभी हम डिस्कशन जो है वो स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन देखिए आप, क्वेश्चन नंबर वन में जो है वो क्या बोला जाता है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर में बोलते हैं बोलते हैं who has been conferred with the Lokmanya Tilak national award in 2023। तो बोलते हैं कि 2023 में जो है ये लोकमान्य तिलक अवार्ड जो है वो किसको दिया गया है। देखो ये एक अवार्ड है, पहले तो आपने ये ध्यान रखना है, लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड है और 2023 में ये अवार्ड जो है वो प्रधानमंत्री जी को दिया गया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये अवार्ड जो था वो दिया गया, तो इस अवार्ड के बारे में जो है वो आपको इंपॉर्टेंट बातें पता होनी चाहिए। पहले तो पता होना चाहिए कि ये कौन से ईयर में जो है अवार्ड एस्टेबलाइज हुआ। 1983 में जो था ये एस्टेबलाइज हुआ था। पहली बात आपने ये ध्यान रखनी है। दूसरी बात आपने ये ध्यान रखनी है कि प्रत्येक वर्ष दिया कब जाता है ये अवार्ड, तो फर्स्ट अगस्त को जो है ये दिया जाता है, क्योंकि ये डेथ एनिवर्सरी होती है, इस दिन डेथ एनिवर्सरी जो है वो होती है तिलक जी की, तो इस दिन जो है ये दिया जाता है। और तिलक जी के बारे में आपने ध्यान रखना है कि इनके इनको जो है जो बाल गंगाधर तिलक थे इनको लोकमान्य भी जो था वो कहा जाता था। तो अभी हम लोकमान्य तिलक अवार्ड ही पढ़ रहे हैं, तो बाल गंगाधर तिलक को जो है वो लोकमान्य भी कहा जाता था, ये आपने ध्यान रखना है। इन्होंने होम रूल लीग भी जो था वो स्थापित किया था। कौन से ईयर में किया था ये तो आप कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि आसान है, बहुत बार डिस्कस किया है। इनके द्वारा जो कुछ एक पब्लिक पब्लिशन की गई थी या कुछ जर्नल थे इनके द्वारा चलाए गए, उसमें इन्होंने केसरी केसरी जो है ये एक इंपॉर्टेंट जर्नल है इनका, ये आपने ध्यान रखना है। और एक मराठी है, मराठी भी जो है वो इनका जर्नल है एक, ये भी आपने ध्यान रखना है। तो केसरी और मराठी ये दोनों इनके जर्नल है, ये ध्यान रखें। इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को भी जो था वो ज्वाइन किया था। तो इनके द्वारा जो एक नारा दिया गया था वो कौन सा था, वो नारा भी आपको पता होना चाहिए कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूँगा, ये आपने ध्यान रखना है। ब्रिटिश गवर्नमेंट इन्हें फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट भी जो है वो कहा है, इन्हें फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट भी जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा कहा गया है, ये ध्यान रखें यहाँ से आप। चलिए जी, यहाँ से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो हो गए जो बनते हैं यहाँ से क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन जो है देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं the Indian International Centre for Buddhist Culture and Heritage is being constructed in. तो बोलते हैं कि Indian International Centre for बौद्ध कल्चर एवं हेरिटेज जो है इसका निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है। अब देखिए ये निर्माण जो है वो कहाँ पर किया जा रहा है, ये निर्माण किया जा रहा है कहाँ पर, आपके नेपाल में। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। Indian in the India International Culture for Centre for Buddhist Culture जो है ये ये जो है वो नेपाल में बनाया जा रहा है। इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में अगर आप जानकारी देखेंगे ना तो कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे फिर आपके। देखिए बोलते हैं ये जो कंस्ट्रक्शन है in Indian International Centre for Buddhist Centre of and Heritage की, ये जो है वो लुम्बिनी नेपाल में जो है वो हो रही है, ये आपने ध्यान रखना है। लुम्बिनी नेपाल में हो रही है। और लुम्बिनी में क्या हुआ था, लुम्बिनी में आपको पता होना चाहिए कि जो गौतम बुद्ध थे ना, गौतम बुद्ध का बर्थ माना जाता है कि गौतम बुद्ध का बर्थ कहाँ पर हुआ है, ये लुम्बिनी में जो है वो इनका बर्थ जो है वो माना जाता है। तो ये आपने ध्यान रखना है। और लुम्बिनी नेपाल में जो है वो पड़ता है, ये आपने यहाँ से नोट कर लिया। नेपाल में एक इंपॉर्टेंट टेम्पल है, वो है पशुपतिनाथ जी का टेम्पल। पशुपतिनाथ जी का टेम्पल जो है वो आपने ध्यान रखना है कि नेपाल में जो है वो स्थित है। नेपाल का ये टेम्पल भी हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, बोलते हैं which Indian which Indian state is conducting a caste based survey across the state. तो बोलते हैं कौन सा इंडियन स्टेट है ऐसा, कौन सा भारत का राज्य है जिसने पूरे राज्य में जो है वो जाति आधारित सर्वे सर्वेक्षण कराने का जो है वो निश्चय किया है या फिर करा रहा है। तो कास्ट बेस्ड सेंसस जो है ये किसके द्वारा करवाया जा रहा है, ये कराया जा रहा है बिहार के द्वारा। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। इससे पहले भी जो है हम बहुत बार जो है वो पढ़ चुके हैं, परंतु फिर से क्यों चर्चा में ये आया होगा, ये इसलिए चर्चा में आया क्योंकि पहले जो था वो क्या हुआ था, बिहार ने कहा कि हम कास्ट बेस्ड सेंसस जो है वो करा देंगे, परंतु फिर उसके बाद कोर्ट में कोई चला गया, कोर्ट में जो था वो स्टे लग गया इसके ऊपर कराने के ऊपर। अब कोर्ट से जो था वो स्टे हट गया और इसको जो है बिहार का जो कास्ट बेस्ड सेंसस है इसको बरकरार कर दिया गया है, होल्ड कर दिया गया है, अब ये कंटिन्यू जो है वो हुआ है, इसलिए ये चर्चा में आया। अच्छा, बिहार बिहार में देखो अब इस तरह की चीज़ें जब हो रही हैं ना तो बिहार में आपने ध्यान रखना है कि मैं बार बार फोकस करता हूँ कि बिहार की जो विधानसभा हो गई, विधानसभा सीट्स कितनी है बिहार में। बिहार में आपने ध्यान रखना है जब इलेक्शन अभी होने वाले हैं, क्योंकि कुछ टाइम में यहाँ पर भी इलेक्शन होंगे, तो 243 सीट्स हैं यहाँ पर विधानसभा की, ये आप ध्यान रखें, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं UNESCO has suggested adding which city to its list of world heritage centre in danger. तो बोलते हैं यूनेस्को ने किस शहर को खतरे में पड़े विश्व धरोहर केंद्रों की सूची में जोड़ने का सुझाव दिया है। यूनेस्को आपको पता है अपनी अपनी लिस्टें निकालता है, कोई हेरिटेज लिस्ट निकालता है, परंतु यहाँ पर world heritage centre in danger की बात की जा रही है, जो ये खतरे में बताता है कि जो शहर जो है वो खतरे में है यूनेस्को के अकॉर्डिंग, वो है वेनाइस। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। इसके बारे में जो है यूनेस्को ने कहा है कि कि इस सिटी को जो है वो हम जो है वो world heritage centre in danger में जो है वो शामिल कर देंगे। ये सुझाव जो है वो यूनेस्को ने दिया है। ये वेनिस सिटी है कहाँ पर? तो ये इटली में जो है वो है, इटली में ये सिटी है, ये आपने ध्यान रखना है। अच्छा, इटली में तो ये सिटी है, चलो ठीक है। इटली की कैपिटल और इटली की करेंसी आपको पता होना चाहिए कि क्या है इटली की कैपिटल और करेंसी, क्योंकि ये दोनों ही इम्पोर्टेंट है। देखो, इटली की कैपिटल की बात की जाए अगर, तो इटली की कैपिटल जो है वो रोम है। रोम जो है वो इटली की कैपिटल है और इसकी करेंसी जो है वो यूरो है, यूरो जो है वो इसकी करेंसी है। अभी देखिए जी ट्वेंटी समिट जो था वो न्यू दिल्ली में हुई, तो यहाँ पर मैक्सिमम कंट्रीज़ के जो था वो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट जो था वो आए थे। इटली की प्राइम मिनिस्टर भी यहाँ पर आई थी, लेडीज़ हैं, तो इनका नाम आपने ध्यान रखना है कि इनका नाम क्या है। इनका नाम है जियोर्जिया, जियोर्जिया और मिलोनी, जियोर्जिया मिलोनी जो है वो इनका नाम है। इन्होंने यहाँ पर संकेत दिए कि ये जो है जो चाइना का बी आर आई है, बॉर्डर रोड इनिशिएटिव है, वहाँ से जो है वो एग्जिट कर सकते हैं, खुद को जो है वो वापस यहाँ से ले सकते हैं। ये इन्होंने थोड़े से सिग्नल्स यहाँ पर दिए हैं। तो जियोर्जिया मियोनी का नाम आपने ध्यान रखना है, क्योंकि ये जो था वो जी ट्वेंटी में जो था भी आई थी, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट जो है वो इनका नाम आपके लिए हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास बोल बोलते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देखें बोलते हैं recently which badminton player has clinched the Japan Open 2023 single men's title. आपने देखा होगा कि exam में स्पोर्ट्स से रिलेटेड इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो बोलते हैं कि हाल ही में ही हाल ही में किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने जापान ओपन 2023 एकल पुरुष का खिताब जो है ये जीता है। देखो जापान 2023 एकल पुरुष का खिताब जो है ये किसके द्वारा जीता गया है? ये विक्टर एक्सेल्सन के द्वारा जीता गया है। ऑप्शन डी सही आंसर है। विक्टर एक्सेल्सन ने जो है ये प्राइज जीता है। अब ये अब यहाँ से थोड़ा सा डिटेल से जानिए। बोलते हैं ये जो विक्टर है ये जो है ये डेनिश कंट्री के प्लेयर हैं। पहले तो आप ये ध्यान रखें कि ये डेनिश कंट्री के प्लेयर हैं, तो डेनिश के ये ये world number one Victor Axelsen जो है इन्होंने ये जापान ओपन फाइनल अवार्ड जो है वो जीता है। इन्होंने डिफीट किसको किया है? इन्होंने इंडोनेशिया के एक प्लेयर हैं जिनका नाम है जॉन्टन क्रिस्टे, इनको जो है वो इन्होंने यहाँ पर हराया है। तो ये दोनों आपने ध्यान रखने। तीन क्वेश्चन यहाँ से बने। ये पहला क्वेश्चन आपका क्या बना कि इनकी कंट्री कौन सी है, डेनिश कंट्री से ये संबंध रखते हैं। अवार्ड कौन सा जीता, जापान ओपन फाइनल जो है ये अवार्ड जीता। और तीसरा हराया किसको इन्होंने, तो इंडोनेशिया के ये एक प्लेयर हैं इन जिनका नाम जॉन्टन जॉन्टन क्रिस्टे है, इनको इन्होंने यहाँ पर हराया। ये आपने ध्यान रखना है। आगे बोलते हैं क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं digital payment index in India is launched by which of the following institution. बोलते हैं भारत में डिजिटल भुगतान सूचकांक निम्नलिखित में से किस संस्थान के द्वारा जो है वो लॉन्च किया गया। ये जो डिजिटल पेमेंट जो इंडेक्स है ये जो है वो क्या किया गया, ये जारी किया जाता है प्रत्येक वर्ष। तो ये आरबीआई जो है वो इसको जारी करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसको जारी करता है। ये आपने ध्यान रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया। अब यहाँ से और क्या आप जान सकते हैं डिजिटल पेमेंट इंडेक्स के बारे में। देखिए आरबीआई ने तो जारी कर दिया, अब यहाँ पर ये अवार्ड जो है ना, आपने ध्यान रखना है कि इसमें क्या जो है वो कुछ पॉइंट तो निकल कर आए ही होंगे। यहाँ पर एक पॉइंट यहाँ पर ये निकल कर आता है जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इंडिया जो है, इंडिया का जो है, इंडिया की जो ग्रोथ रजिस्टर की गई है वो thirteen point two four percent जो है वो ग्रोथ जो है वो डिजिटल पेमेंट में जो है वो की गई है। तो डिजिटल पेमेंट में thirteen point two four percent growth जो है वो रजिस्टर की गई है। ये ये डाटा ना आप मेंस के exam में भी डाल सकते हैं, जब कहीं मेंस में डिजिटल के बारे में कुछ लिखना होगा, थोड़ा सा इसका को इसको जो है वो आप कोट करते हैं। इसका बेस पीरियड कौन सा था? बेस पीरियड भी कई बार exam में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो बेस्ड बेस जो पीरियड था इसका इंडेक्स का वो था मार्च का 2018, ये इसका बेस ईयर था, ये आप ध्यान रखें। चलो ये बेसिक हो गया, यहाँ से इसके इंडेक्स के बारे में पता चल गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं the Belem declaration is a statement released during which summit. तो बोलते हैं बेलम जो घोषणा है ये जो है वो किस दौरान, किस शिखर सम्मेलन के दौरान जो है वो जारी की गई है। अब देखो कोई भी समिट होती है ना, तब लास्ट में एक एजेंडा निकाला जाता है। लास्ट में एक एजेंडा निकाला जाता है, जो स्टेटमेंट होती है ना वो जितने भी मेंबर उस उस जो भी ऑर्गेनाइजेशन होती है उसके होते हैं, वो सभी जो है एक स्टेटमेंट जो है वो लास्ट में निकालते हैं और सभी की सहमति होना वहाँ पर ज़रूरी है, तब उसको सक्सेसफुल जो है वो माना जाता है। अगर हम बैम स्टेटमेंट की बात करें ना, तो ये बैम स्टेटमेंट जो है वो अमेजोन, जो अमेजोन समिट है वहाँ से जो है वो निकाली गई। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। बैम डिक्लेरेशन जो है ये स्टेटमेंट रिलीज़ की गई अमेजोन समिट के दौरान, ये ध्यान रखें। अब यहाँ से नाम से ही पता चल जाना चाहिए कि ये अमेजोन समिट होती क्यों है। अमेजोन समिट जो है वो इसलिए होती है ताकि अमेजोन जो बेसिन है ना उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, उसको डेवलप किया जा सके, एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो वहाँ पर हो सके, इसलिए जो है ये अमेजोन समिट ये करते हैं। तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट निकल कर आई उसे बेलम जो डिक्लेरेशन जो है वो कहा गया, ये आपने ध्यान रखना है जी। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर बोलते हैं आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं in which country which country hosted the exercise Malabar 2023 from August 11 to twenty first August. तो बोलते हैं 11 अगस्त से 21 अगस्त तक मालाबार अभ्यास जो है वो इसकी मेज़बानी किस देश ने जो है वो की है। देखो अगस्त महीने में 11-12 अगस्त को जो है ये मालाबार एक्सरसाइज हुई। प्रत्येक वर्ष जो है वो आप देखते हैं कि ये एक्सरसाइज आपको कहीं ना कहीं पर पढ़ने को मिल जाती है। इस वर्ष भी जो है ये हुई और यहाँ पर देखने को मिला कि ऑस्ट्रेलिया ने जो है वो इस एक्सरसाइज की मेज़बानी की। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने इस कंट्री इसकी जो है वो मेज़बानी की जो एक्सरसाइज मालाबार हुई, इस एक्सरसाइज के बारे में जानिए। ये जो मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज है ये एक मालाबार एक्सरसाइज और ऑस्ट्रेलिया जो सिडनी कोस्ट है यहाँ का ऑस्ट्रेलिया का, वहाँ पर ये की ये आपने ध्यान रखना है। और इंडियन नेवी का जो वॉरशिप है I N S Sahyadri और I N S Kolkata, इसने जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट किया इस इवेंट में। ये ज़रूर ध्यान रखना है कि इंडिया की ओर से किसने पार्टिसिपेट किया। और शिप हो गए, एयरक्राफ्ट हो गए, ये भी जो है वो अलग अलग कंट्री से आए थे, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट की नेवी से भी आए थे, जापान की मैरीटाइम से आए थे, और भी अलग अलग ऑस्ट्रेलिया की रॉयल फोर्सेज हो गई, यहाँ से जो है वो आए थे। तो यहाँ पर ये मल्टीलेटरल है, मतलब दो कंट्रीज़ के बीच में नहीं है, ये मल्टीलेटरल है, अलग अलग कंट्रीज़ के बीच में, ज़्यादा कंट्रीज़ में है। और ये भी तो आपको पता चल ही गया कि ज़्यादा कंट्रीज़ जब इसमें हैं तो किस तरह से जो है ये कंट्रीज़ के बीच में हुई, किस किस कंट्री के बीच में जो है ये हुई और किस कंट्री ने इसको होस्ट करवाया। तो ऑस्ट्रेलिया का नाम ज़रूरी है याद रखना, यहाँ से ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखें जी क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं what is the name of indigenously developed weapon locating radar, जिसको डब्ल्यू एल आर कहा गया, recently induced by Indian army. तो बोलते हैं कि हाल ही में भारतीय सेना में शामिल किए गए भारतीय सेना स्वदेशी रूप से विकसित हथियार लोकेटिंग रडार का नाम क्या है। अब देखो भारतीय सेना में जो है ये स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है वेपन लोकेटिंग रडार, इसको जो है वो बोलते हैं कि इसको जो है क्या नाम दिया गया है, तो इसको नाम दिया गया है स्वाति माउंटेन्स। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है, स्वाति माउंटेन्स इसको नाम दिया गया है, ऑप्शन ए सही आंसर है। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी अगर आप ले लेंगे ना तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ये स्वाति माउंटेन है डब्ल्यू एल आर, ये जो है वो एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एक फेस एरे रडार है। और ये आपने ध्यान रखना है कि डेवलप किसके द्वारा की गई है, तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा जो है वो डेवलप की गई है। कहाँ पर डेवलप की गई है, बेंगलुरु में जो है वो डेवलप की गई है, ये आपने ध्यान रखना है। इसका जो स्पेसिफिक रूप से डिज़ाइन किया गया है तो कोई ना कोई फीचर रहा होगा। ये माउंटेनियस जो एरिया है, हाई एल्टीट्यूड एरिया है, वहाँ पर ये ऑपरेशन जो चला पाएँ उसके काम जो है ये आएगी, ये इसका मुख्य रूप से फीचर हो गया, ये आपने यहाँ से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं recently who win gold at under twenty world wrestling championship in Jordan. तो पहले तो ध्यान रखें कि जो under twenty world wrestling championship हुई वो कहाँ पर हुई, वो जॉर्डन में जो है वो हुई। अब बोलते हैं कि किसके द्वारा जो है वो यहाँ पर गोल्ड जो है वो जीता गया, तो यहाँ पर गोल्ड जीता गया इंडिया की ओर से प्रिया मलिक के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। प्रिया मलिक ने जो है वो यहाँ पर गोल्ड जीता। चलो ठीक है, यहाँ पर पूरा जाने, प्रिया मलिक ने जो है वो हिस्ट्री जो है वो क्रिएट की है। यहाँ पर वर्ल्ड चैंपियनशिप में 76 केजी कैटेगरी में जो है वो इन्होंने अंडर 20 वर्ल्ड चैंपियनशिप में जो है वो क्या किया है, ये गोल्ड जीता है। गोल्ड जीता है 76 केजी कैटेगरी में जीता है। और ये जो अंडर 20 वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई ना, ये अम्मान सिटी में हुई, जॉर्डन की ये अम्मान सिटी है जहाँ पर ये हुई। 18 इयर्स ओल्ड है ये, जींद डिस्ट्रिक्ट जो हरियाणा का है ना, वहाँ से ये संबंध रखती हैं। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन से स्टेट से संबंध रखते हैं, तो हरियाणा से संबंध रखते हैं। किसको इन्होंने डिफीट किया, तो इन्होंने लॉरा सेलिन क्वीन को जो है वो यहाँ पर जर्मनी की है ये, इनको इन्होंने डिफीट यहाँ पर किया। तो ये आपने सारे कॉन्सेप्ट यहाँ से ध्यान रखना है, ये आपको पता चल गया। अगला क्वेश्चन देखें जी क्या बोलते हैं, बोलते हैं which state host the women's Asian championship trophy 2023। तो बोलते हैं कि महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी जो है वो 2023 की मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा। ये जो वुमेन एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी है 2023 की, इसकी मेज़बानी जो है वो झारखंड करेगा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। झारखंड को जो है वो मेज़बानी करने का मौका मिला है, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो गया। यहाँ से भी क्या कुछ डिटेल में जानने को है, तो यहाँ से थोड़ा सा हम जान लेंगे। ये जो एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी है ये रांची में होगी 2023 में, और women would be held in ये झारखंड में जो है वो होगी, ये आपने ध्यान रखना है। ये सेवन्थ एडिशन है टूर्नामेंट की, ये आप ध्यान रखें। इसमें Japan, Korea, China, Malaysia, Thailand और इंडिया तो पार्टिसिपेट करेगा ही, और इंडिया ही जो है वो होस्ट भी कर रहा है। दो को तरह से क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है यहाँ पर। पहला तो सिंपल फॉर्म होगा क्वेश्चन पूछने का कि इंडिया के किस स्टेट में जो है वो इसको रखा गया है, कौन सा स्टेट होस्ट करेगा, आप कह देंगे झारखंड स्टेट इसको होस्ट करेगा। दूसरा ये पूछ सकते हैं कि ये जो चैंप-, एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी होगी ये कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, तो वो इंडिया होस्ट करेगी। अब स्टेट नहीं दिया हुआ, आप बोलेंगे हमने तो स्टेट पढ़ा था, कंट्रीज हमें याद ही नहीं आई, तो ये ध्यान रखना। इंडियन वुमेन टीम जो है वो इन्होंने ये 2016 में टाइटल जीता था और 2018 में रनर अप जो है यहाँ पर रही थी, ये भी ध्यान रखना है इंडिया के बारे में। अगला question most most important question है, ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलते हैं Hiroshima day on August six mark the dropping of world's first nuclear bomb by USA on Hiroshima on this day in 1945. What was the nickname of this bomb? हुआ क्या था कि 1945 में आपको पता है हिरोशिमा में जो है बॉम्ब फेंका गया था। अब हिरोशिमा और नागासाकी आपने दोनों सुने होंगे, यहाँ पर न्यूक्लियर बॉम्ब जो था वो फेंके गए थे। पहले हिरोशिमा में फेंका गया था, फिर बाद में नागासाकी में जो था वो फेंका गया था। क्वेश्चन पूछने वाला क्या क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये जो हिरोशिमा में बॉम्ब फेंका गया था ये जो है किस नाम से जो है वो जाना जाता है। तो आपने ध्यान रखना है कि हिरोशिमा पर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका द्वारा जो था वो दुनिया का पहला परमाणु बम गिराया गया था और इसको जो है वो जाना जाता है किस नाम से, लिटिल बॉय नाम से इसको जाना जाता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है, लिटिल बॉय नाम से इसको जाना जाता है। नाम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, शायद ये क्वेश्चन या तो एच एस में पहले पूछा जा चुका है, ये तो अलाइड सर्विसेज में जो है वो इसको कवर किया है, परंतु कवर ज़रूर हुआ है ये पब्लिक सर्विस कमीशन के exam में और आगे भी जो है वो कवर होगा, ये बहुत ज़्यादा संभावना है। आपने ध्यान रखना है कि 6 अगस्त को जो था वो हिरोशिमा में जो था वो बॉम्ब फेंका गया था, उसके बाद नागासाकी में फेंका गया था 9 अगस्त को, ये भी ध्यान रखना है। तो 9 अगस्त को नागासाकी डे जो है वो मनाया जाता है और 1945 में जो था ये बॉम्ब फेंके गए थे।
लिटिल बॉय करके जो था वो इसका नाम था और ये क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो हो गया। अगस्त सिक्स को जो था वो कौन सी एनिवर्सरी जो था वो इसकी मनाई गई? सेवेंटी सेवन्थ एनिवर्सरी जो है वो इसकी इस वर्ष मनाई गई। ये भी आपने ध्यान रखना है कि इस बार इसकी सेवेंटी सेवन्थ एनिवर्सरी जो है वो मनाई गई थी। और है कहाँ पर ये हिरोशिमा और नागासाकी? तो ये जापान में जो है वो स्थित है। कहाँ पर? जापान में जो है ये स्थित है। ये कंट्री भी आपने ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जी, हमारे पास क्या पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, बोलते हैं यहाँ पर which company is preparing to launch the world's largest privately owned satellite called Jupiter three. तो बोलते हैं कि कौन सी कंपनी दुनिया में सबसे बड़े निजी स्वामित्व वाले उपग्रह जुपिटर थ्री को लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। देखो जुपिटर थ्री को लॉन्च करने की तैयारी जो है वो कौन कर रहा है? तो जुपिटर थ्री को लॉन्च करने की तैयारी जो है वो किसके द्वारा की जा रही है? स्पेस एक्स के द्वारा की जा रही है। ये एक निजी सेक्टर में कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा। ये आपने ध्यान रखना है। आपको और क्या पता होना चाहिए यहाँ से? एक तो आपको देखो पता होना चाहिए कि स्पेस एक्स जो है वो कंपनी किसकी है और ये जो जुपिटर थ्री है ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है वो लॉन्च किया जाएगा, ये ध्यान रखें। तो स्पेस एक्स जो है ना ये कंपनी, इसके सीईओ प्रेजेंट टाइम में कौन है ये भी तो पता होना चाहिए आपको। स्पेस एक्स के सीईओ कौन है? तो मार्क जो एलन मस्क हैं, सॉरी एलन मस्क जो है वो इसके सीईओ हैं, ये आपने ध्यान रखना है एलन मस्क का नाम। और ये तो आपको पता ही चल गया, हमारे इसरो के द्वारा भी जो है वो अभी कुछ सैटेलाइट्स की तैयारी कर ली गई है, कुछ लॉन्च कर दिए गए हैं, उनके बारे में ध्यान रखें। चंद्रयान थ्री हमने लॉन्च कर दिया है, आदित्य एल वन हमने लॉन्च कर दिया है। चंद्रयान थ्री आपको पता है मून के ऊपर जो है वो लैंड किया है, इसने बड़ी सॉफ्ट लैंडिंग की है। आदित्य एल वन जो है वो हमने सूर्य के ऊपर जो है वो भेजा है, यहाँ से ये रिस्पॉन्स भी दे रहा है, इमेजेस भी जो है वो भेज रहा है। और इसरो के जो आने वाले मिशन है ना वो कौन कौन से हैं, किस किस तरह से जो है वो मिशन है, वो भी थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। चंद्रयान तो हमने लॉन्च कर ही दिया है सक्सेसफुली, अभी आदित्य एल वन भी हमने लॉन्च कर दिया है। अब इसरो ने जो है वो टारगेट रखा है यहाँ पर कि हम गगनयान भी जो है वो लॉन्च कर देंगे। गगनयान जो है वो कब तक लॉन्च कर दिया जाएगा? गगनयान वैसे तो टारगेट रखा गया है कि 2025 तक जो है ये लॉन्च कर दिया जाएगा। मार्स के ऊपर भी जो है 2024 में हम भेजने की तैयारी कर रहे हैं। मार्स ऑर्बिटर मिशन टू जो है हमारा, ये ध्यान रखना है। वीनस के ऊपर भी भेजने की तैयारी कर रहे हैं 2024 में ही, ये आप ध्यान रखें। इसरो को काफ़ी उपलब्धियां जो हैं वो अभी हासिल हुई हैं, तो इसरो ने काफ़ी अच्छा काम अपनी फील्ड में किया है। इसरो के चेयरमैन प्रेजेंट टाइम में कौन है, ये आपने ध्यान रखना है। तो इसरो के चेयरमैन जो है वो है एस सोमनाथ, इनका नाम आपने ध्यान रखना है। एस सोमनाथ का नाम आप ज़रूर ध्यान रखें।
अच्छा, मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंसेज कौन है? मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंसेज कौन है, ये आपने कमेंट करके बताना है। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि कौन है मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंस। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलते हैं which team lifted the Deodhar trophy for the season 2023। पहले तो पता होना चाहिए कि ये देवदार ट्रॉफी जो है वो कौन से खेल से जुड़ी हुई है। तो ये जो है ये क्रिकेट खेल से जो है वो जुड़ी हुई है। अब बोलते हैं कि ये देवदार ट्रॉफी जो है वो किसने जीती है, तो ये जीती गई है किसके द्वारा, साउथ जोन के द्वारा जो है ये जीती गई है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। साउथ जोन ने जो है ये ट्रॉफी जो है वो जीती है। और देवदार ट्रॉफी किससे संबंधित है ये आपने ध्यान रखना है, देवदार ट्रॉफी। और हराया भी होगा किसी ना किसी को जब जीती है, तो किसको जो है वो देवदार, देवदार ट्रॉफी जीतने के लिए इन्होंने हराया है, तो ईस्ट जोन को जो है वो डिफीट किया है। ठीक है, ये ध्यान रखना है, ईस्ट जोन को डिफीट किया और साउथ जोन जीत गया। अच्छा, मैंने आपको क्रिकेट से जुड़ी हुई ट्रॉफीज जो है वो प्रॉपरली बताई हैं। कोई तीन ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से जुड़ी हुई जो है आप कमेंट कर दीजिए, कर दीजिए, थोड़ा सा रिवीजन आपका भी अभी हो जाएगा। थोड़ी सी जब आप कमेंट करके सर्च करके कमेंट करेंगे, अपने जो नोट्स हैं उनको बदलेंगे, तब आपका रिवीजन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं the Indian Navy participated in South East Asian cooperation and training, जिसको सी कैट एक्सरसाइज कहा गया। It was hosted by which country. तो बोलते हैं कि भारतीय नौसेना ने जो है वो दक्षिण पूर्व एशिया सहयोग में सहयोग और प्रशिक्षण, जिसको सी कैट कहा गया, अभ्यास में भाग लिया। इसकी मेजबानी किस देश द्वारा की गई? तो इसकी मेजबानी जो है वो सिंगापुर के द्वारा की गई। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। सिंगापुर ने इसकी मेजबानी की। यहाँ पर थोड़ा सा देखें, यहाँ पर जो है आपने ध्यान रखना है कि I N S Kulish जो है हमारा इंडियन नेवी का, इसने जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। ट्वेंटी सेकेंड एडिशन थी ये South East Asian cooperation and training की, सी कैट की ये ट्वेंटी सेकेंड एडिशन थी और सिंगापुर में जो है ये हुई। और इंडिया की ओर से किसने पार्टिसिपेट किया? I N S Kulish ने जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। ये आपने ध्यान रखना है। Twenty Indo Pacific partner nation जो है इंक्लूडिंग यूएस ने भी जो है इन्होंने जो है वो यहाँ पर भाग लिया है। इंपॉर्टेंट यही है कि ट्वेंटी सेकेंड एडिशन जो है ये है। एक तो बात ये इंपॉर्टेंट है, I N S Kulish जो है ये इंपॉर्टेंट है कि इसने जो है वो पार्टिसिपेट किया है। तो ये दोनों चीज़ें आपने यहाँ पर ध्यान रखनी है। अभी जी क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन में क्या बोलते हैं यहाँ पर, यहाँ पर बोलते हैं कि what is the new logo of Twitter after replacing the icon bird logo. तो बोलते हैं प्रतिष्ठित, प्रतिष्ठित पक्षी लोगो को बदलने के बाद ट्विटर का नया लोगो जो है वो क्या हुआ है। पहले तो ट्विटर की नई सीईओ बनी है, उनका नाम भी आपने कमेंट करके बताना है। दूसरा ट्विटर का नया लोगो जो है वो आपने बताना है। न्यूज़पेपर अगर आप पढ़ते होंगे तो अब ट्विटर लिखकर नहीं आता, अब इसका लोगो वहाँ पर जो है वो मेंशन किया जाता है। तो आप कमेंट करके बताएं इसका लोगो क्या है, ताकि एग्जाम में आपका रिवीजन हो सके। सीईओ का नाम भी इंपॉर्टेंट है, नई ही जो है वो बनी है। ट्विटर भी, ट्विटर का नया लोगो भी नया ही है और सीईओ भी जो है वो नई ही है, नई ही है। तो कमेंट करके जल्दी से बता दें। TELEGRAM पर अगर ज्वाइन नहीं किया है तो अपने TELEGRAM से सर्च करें at the rate all exam thirty one.
आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर ज़रूर ज्वाइन कर लें अगर अभी तक नहीं किया है। किस तरह से ज्वाइन करना है वो तो पता ही चल गया आपको, at the rate all exam thirty one search करेंगे तो TELEGRAM चैनल मिल जाएगा, तो वहाँ पर ज़रूर ज्वाइन कर लें जी अगर अभी तक नहीं किया है। आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.